सभी को जय हिंद। मैं नितिन निकोडे स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel mission NCC the way of success में। तो आप में से बहुत सारे कैडेट्स है जो 2024 में वो एनसीसी ए, बी और सी सर्टिफिकेट का एग्जाम देने वाले। तो जैसे ही आप रिटन एग्जाम देते हो उसी के साथ साथ आपका प्रैक्टिकल का भी एग्जाम होता है और आपके प्रैक्टिकल के एग्जाम में क्या क्या सवाल 2024 में पूछे जाएंगे वो सारे क्वेश्चन और उनके आंसर मैं आप सभी को अभी से बता के रख रहा हूं और आप सभी को ये रट लेना है क्योंकि आपके 2024 के प्रैक्टिकल के एग्जाम में इसके बाहर के सवाल नहीं पूछे जाएंगे, क्योंकि यही जो शीट है ना ये 2024 के प्रैक्टिकल के एग्जाम के लिए प्रिपेयर करा रहे हैं। ओके, तो आज के इस वीडियो में मैं weapon training के ऊपर आप सभी के सामने जो है एक original question paper plus answer sheet मैं आपके सामने लेकर आया हूं और वीडियो के लास्ट में मैं आप सभी को इसका पीडीएफ भी देने वाला हूं। तो अगर आप भी आने वाले आपके प्रैक्टिकल के एग्जाम में अगर आप एक्सलेंट मारना चाहते हो तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। ओके, तो weapon training का प्रैक्टिकल का एग्जाम होता है और इसमें आपसे सवाल पूछे जाएंगे .22 राइफल किस देश में बनी है। बच्चों आपको पता है कि .22 राइफल जो है वो युगोस्लाविया में बनी है, तो Yugoslavia is the right answer. उसके बाद में .22 राइफल में लकड़ी कितने प्रतिशत होती है और लोहा कितने प्रतिशत होता है। ओके, तो आपको पता है कि .22 इंच जो राइफल है उसमें 75% जो है वो लकड़ी होती है, वुडन का यूज किया जाता है, और 75% जो है वो लोहे का यूज किया जाता है। ओके, क्वेश्चन नंबर 3, .22 राइफल की लंबाई कितनी होती है। तो बच्चा .22 इंच राइफल की जो लंबाई है वो हमेशा याद रखना 43 इंच होती है। अगर सेंटीमीटर में पूछा जाएगा तो 110 सेंटीमीटर, कई बार आपको सेंटीमीटर में भी पूछते हैं तो इसका आंसर 110 सेंटीमीटर लिखना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4, बच्चों .22 राइफल के बैरल में कितने खांचे होते हैं। तो भैया .22 राइफल के बैरल में टोटल 6 खांचे होते हैं, 6 ग्रूज होते हैं। ठीक है, इसे कभी खांचे बोला जाएगा या इसे कभी कभी ग्रूज भी बोला जाएगा। तो .22 राइफल के बैरल में कितने ग्रूज होते हैं बच्चों? तो 6 ग्रूज होते हैं, 6 खांचे होते हैं। क्वेश्चन नंबर 5, .22 राइफल का वेट कितना होता है? .22 राइफल का वजन कितना होता है? तो भैया .22 राइफल का जो वजन है वो हमेशा पाउंड में नापा जाता है, तो इसलिए इसे 6 pound 2 ounce is the right answer. क्या लिखोगे? 6 pound 2 ounce. Okay, next question number 6, .22 rifle की कारगर रेंज कितनी होती है? बच्चों .22 इंच राइफल की जो इफेक्टिव रेंज है, कारगर रेंज का मतलब है इफेक्टिव रेंज। तो इफेक्टिव रेंज कितनी होती है? 25 गज। अगर आपको कभी कभी पूछा जाता है मीटर में, तो इसका मीटर में अगर पूछा जाएगा तो 23 मीटर, याद रखना। .22 राइफल की कारगर रेंज अगर गज में पूछेगा तो 25 गज लिखना, मीटर में पूछेगा तो 23 मीटर बताना। Okay, very good. Next आगे बढ़ते हैं बच्चों अगले सवाल की ओर। क्वेश्चन नंबर 7, .22 राइफल की जो मजल वेलोसिटी है वो कितने फीट प्रति सेकेंड की होती है? अब इन्होंने यहाँ पर 1030 फीट प्रति सेकेंड बोला है, बट मेरे अकॉर्डिंग ये आंसर रॉन्ग होगा। मेरे अकॉर्डिंग जो आंसर होगा बच्चों वो है 2700 फीट प्रति सेकेंड। ओके, बाकी आपको क्या याद रखना है आप याद रख लेना। मेरे अकॉर्डिंग इसका जो आंसर है वो 2700 फीट प्रति सेकेंड है, क्योंकि मैंने जो डीजी ncc की ऑफिशियल हैंडबुक आती है उसमें डीजी ncc ने खुद ने लिखा है कि जो .22 राइफल है उसकी मजल वेलोसिटी जो है वो 2700 फीट प्रति सेकेंड है। अगर यहाँ पे मैं गलत हुआ तो भैया वहां पे जो डीजी ncc है ना, जिन्होंने दिल्ली से हैंडबुक बनाई है, वो जो हैंडबुक बनाने वाले है वो सारे के सारे गलत है, इस बात को याद रखना। ओके, बाकी जो आपने पुरानी वाली जो प्राइवेट हैंडबुक आपने देखा होगा उसमें 1030 फीट लिखा है, लेकिन जो डीजी ncc की जो न्यू हैंडबुक है उसमें 2700 फीट उन्होंने लिखा है। ठीक है, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, उनके हैंडबुक में उन्होंने लिखा है। अब हो सकता है उनकी प्रिंट मिस्टेक हो या क्या हो वो नहीं पता। ओके, उनके ऑफिशियल हैंडबुक में लिखा है 2700 फीट प्रति सेकेंड। ओके, याद रखना बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8, .22 राइफल का जो नॉर्मल फायर कितने राउंड किया जाता है? मतलब .22 राइफल का जो नॉर्मल रेट है वो कितने राउंड प्रति मिनट का होता है? तो आप सभी को पता है कि .22 राइफल का जो नॉर्मल रेट ऑफ फायर है वो 5 राउंड प्रति मिनट, ठीक है, 5 राउंड प्रति मिनट का होता है। और एक मेरा एक सवाल आप सभी से ये भी मैं पूछता हूं बच्चों, एक राउंड मतलब कितने गोली होती है? तो एक राउंड मतलब कितने गोली होती है? एक राउंड बराबर एक गोली, हमेशा याद रखना, एक राउंड बराबर एक गोली। कभी कभी पूछेगा आपसे कि एक राउंड मतलब कितनी गोली होती है, तो एक राउंड मतलब एक गोली, 5 राउंड मतलब 5 गोली। ओके, तो भैया गोली गोली बोलने से उसे राउंड बोला जाता है, गोली बोलने से अच्छा वर्ड क्या है? राउंड। तो एक राउंड बराबर एक गोली। ओके, तो उस तरीके से 5 राउंड प्रति मिनट में जो है आप आसानी से फायर कर सकते हो .22 इंच से, normal rate of fire. Next बच्चों अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 9, .22 राइफल से तेज फायर कितने प्रकार का किया जाता है? तो भैया तेज फायर, ठीक है, तो तेज फायर 10 से 15 राउंड प्रति मिनट, यानी कि एक मिनट में अगर आप तेजी से फायर करना चाहते हो तो 10 से 15 राउंड आप आसानी से फायर करोगे, 10 से 15 गोलियां आसानी से फायर करोगे। क्वेश्चन नंबर 10, .22 राइफल की अधिकतम रेंज, बच्चों मैक्सिमम रेंज पूछा है अभी, मैक्सिमम रेंज कितनी होगी? 1700 यार्ड्स, ठीक है, मैक्सिमम रेंज जो है वह 1700 गज होगी, इस बात को याद रखना। अगर कम मिनिमम कितनी होगी? मिनिमम होगी 25 गज, मिनिमम 25 गज और मैक्सिमम कितनी होगी? 1700 गज। ओके, ये भी साथ में याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रुपिंग फायर के लिए किस टारगेट का इस्तेमाल किया जाता है? तो ग्रुपिंग फायर के लिए हमेशा याद रखना 1 बाय 1 का टारगेट का यूज किया जाता है, ठीक है। ग्रुपिंग फायर के लिए हमेशा 1 बाय 1 टारगेट का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12, बच्चों फायरिंग कितने पोजीशन से की जाती है या फायरिंग के कितने प्रकार होते हैं? तो ऑब्वियस सी बात है, आप सभी को पता है कि फायरिंग 4 प्रकार से की जाती है। एक तो आपकी बैठ कर है, उसके बाद में खड़े होकर है, लेट कर है, उसके बाद में घुटनों के बल बैठकर। Okay, standing position, kneeling position, sitting position and laying position, 4 position से आप फायर करते हो। क्वेश्चन नंबर 13, सही निशाने के कितना नियम होते हैं, यानी कि एक अच्छा निशाना लगाने के कितने नियम होते हैं, ऐसा उन्होंने सवाल पूछा है बच्चों। एक अच्छा निशाना लगाने के कितने नियम होते हैं? तो एक अच्छा निशाना लगाने के 3 नियम होते हैं। कितने? 3। कौन कौन से 3 नियम? तो भैया सबसे पहला नियम कहता है कि राइफल पर अच्छी और मजबूत पकड़, यानी कि राइफल को मजबूत पकड़ो। उसके बाद में दूसरा नियम है अपने टारगेट के ऊपर फोकस करो, अपने लक्ष्य के ऊपर निगाहें रखो, ओके। और तीसरा जो नियम है बच्चों वो है सही तरीके से ट्रिगर को दबाओ, यानी कि good aiming, good holding and good trigger operation. इसे आप हैट के नाम से भी याद रख सकते हो, HAT। कभी कभी वो आपसे हैट का फुल फॉर्म पूछ लेते हैं। हैट का फुल फॉर्म होता है होल्डिंग, होल्ड, राइफल को होल्ड करना, पकड़ना। उसके बाद में ए का होता है एमिंग, यानी कि भैया आपके टारगेट पर आपका फोकस होना चाहिए, एम लेना। और टी का मतलब होता है ट्रिगर ऑपरेशन, यानी कि सही तरीके से ट्रिगर दबाना। हैट का फुल फॉर्म होता है aiming, holding, aiming and trigger operation, okay. तो 3 अच्छा निशाना लगाने के सिद्धांत होते हैं, 3 अच्छा निशाना लगाने के नियम होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14, 0.2 राइफल 5 हिस्से पुर्जों के नाम बताओ। 0.2 इंच के 5 हिस्से पुर्जों के नाम। बैरल है, बट है, ट्रिगर गार्ड है, ट्रिगर है, रियर साइड है, ठीक है, मजल है, उसके बाद में आप लिख सकते हो केस कलेक्टर है, मैगजीन है, ओके, उसके बाद में बट प्लेट है। ये बहुत सारे पार्ट है जो आप 5 या 6 आप रट के जरूर जाना, याद रख के जरूर जाना। क्वेश्चन नंबर 15 है, एमपीआई का फुल फॉर्म क्या होता है बच्चों? तो एमपीआई का फुल फॉर्म होता है मीन पॉइंट ऑफ इंपैक्ट। यहाँ पे इन्होंने गलत कर दिया है, ये मेन नहीं होगा, ये होता है mean, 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 it's mean, ठीक है, मेन नहीं होता है, मेन। बहुत सारे बच्चे मेन मेन करते हैं, वो गलत होगा, मेन नहीं होगा, मीन की स्पेलिंग याद रखना है, MEAN, mean point of impact. इसे hindi में बोला जाता है मध्य टकराव बिंदु, मध्य टकराव बिंदु, ओके। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपको 2024 के प्रैक्टिकल के एग्जाम में पूछे जाएंगे, ठीक है। तो प्रैक्टिकल के बारे में मैंने आप सभी को बता दिया है। अब एक चीज मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा, आप में से बहुत सारे कैडेट्स हैं जो नए हैं, तो आपके पास नोट्स भी नहीं है, मॉडल पेपर भी नहीं है, ये सारी चीजें आपको mission ncc ऐप में फ्री में मिल जाएगी। गूगल प्ले स्टोर से एप्लीकेशन को इंस्टॉल जरूर कर लेना। अगर आपका सपना है 2024 में आपको ए ग्रेड लेना ही है, चाहे जो हो जाए, आपको अगर ए ग्रेड चाहिए तो आप ये जो mission ncc की बुक है इसे ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हो। ये आपको Amazon पे भी मिल जाएगी, फ्लिपकार्ट पे भी मिल जाएगी और आपका 2024 का पूरा का पूरा पेपर इसी बुक से आएगा, ये मैं 100% गारंटी के साथ बोल रहा हूं। ओके, तो इसलिए बुक को ऑनलाइन ऑर्डर कर लेना। अगर आपका कोई डाउट है तो मेरा मोबाइल नंबर है 7385281023, ये मेरा मोबाइल नंबर है। इस मोबाइल नंबर पे कॉल करके आप मुझसे पेड पीडीएफ भी ले सकते हो जो आपके एग्जाम में 100% आएंगे। ओके, तो पेड पीडीएफ के लिए भी आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। एप्लीकेशन का यूज करना बहुत सिंपल है, पहले मेन्यू के ऊपर क्लिक करो। अगर आपको क्विज सॉल्व करना है तो क्विज के ऊपर क्लिक करो, नोट्स चाहिए तो नोट्स के ऊपर क्लिक करो। यहाँ पे सारे सब्जेक्ट आपको दे रखे हैं, बस आपको क्लिक करना है और अपनी पढ़ाई शुरू कर देना है। ओके, तो आज का जो पीडीएफ है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, क्लिक करें और आज का पीडीएफ डाउनलोड करें। ओके, तो बिल्कुल मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक में, यानी कि मैं अभी एक दूसरा टॉपिक लेकर आने वाला हूँ, मैप रीडिंग का, एमआर का टॉपिक लेकर आने वाला हूँ, तो उस वीडियो को भी जरूर देख लेना। ओके, तो आप मुझे इजाजत दीजिएगा, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायनरा अलविदा। मिलता हूं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।